सो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप एंड्रॉयड मोबाइल यूज़ करते हैं उसके अंदर जो है आप efootball जो गेम है आपकी वो रन करते हैं और आपको प्रॉब्लम आती है लैग की, आप जो है उसको यूज़ नहीं कर पाते। जब भी आप प्ले करते हैं गेम को तो आपको lag प्रॉब्लम आती है, ये अच्छे से आप जो है प्ले नहीं कर पाते अपनी गेम को। तो आज की वीडियो आपके लिए यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कुछ जो सेटिंग्स होती हैं आपके मोबाइल के अकॉर्डिंग, वो आपको क्या-क्या करनी होगी, जिसके अकॉर्डिंग आप जो है सेटिंग करने के बाद आपको लैग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो ये जो मेरे पास है तीन जी बी का, तीन जी बी रैम वाला मोबाइल है, तो इसमें क्या-क्या सेटिंग्स होंगी मैं आपको बता देता हूँ। आपके मोबाइल में आप उस हिसाब से कर सकते हैं। मैं आपको वो भी बता दूँगा कि आपको क्या-क्या करना होगा। तो यहाँ पर कुछ और सॉल्यूशंस भी हैं जो बाहर से आपको करने होंगे अपनी सेटिंग्स में जाके, वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो इस वीडियो में एंड तक बने रहेगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए जान लेते हैं हमें क्या करना होगा गाइज। इसके लिए सबसे पहले आपको जो भी आप गेम खेलते हैं, जब भी आप गेम खेलेंगे तो यहाँ पर देखिएगा आप बैकग्राउंड में कौन-कौन सी एप्लीकेशन रन कर रहे हैं, उसको यहाँ से बैकग्राउंड से हटा दीजिएगा, तो आप इजीली जो है आपकी स्मूथ गेम आप खेल पाएंगे। तो सबसे पहला काम ये कर लेना है। Then उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद आपको जो है जब भी आप गेम ओपन करें, जैसे आप खेलने के लिए अपनी गेम ओपन करेंगे, मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे मैंने ये गेम ओपन करी है, अब आपको क्या करना है मैं आपको बता देता हूँ। ये कुछ सेटिंग्स कर लेते हैं एक बार, ये नेक्स्ट कंफर्म। अब यहाँ पर आपको कुछ सेटिंग करनी होगी। जब भी आप गेम अपनी प्ले करेंगे तो आपको ये काम बार-बार करना होगा। सबसे पहले आप देख सकते हैं सेटिंग में आइएगा, यहाँ पर क्लियर कैच है, क्लियर कैच कर दीजिएगा। आप क्लियर कैच करने के बाद आपको सेकंड काम करना है। आप देख पाएंगे यहाँ पर ग्राफिक्स, ग्राफिक्स अपने हिसाब से आपकी जो मोबाइल की सेटिंग होगी उसके हिसाब से यहाँ पर आपका देख सकते हैं हाई होगा, हाई होगा तो आपका जो है वो लैग करेगा ही करेगा। आप स्टैंडर्ड पे आइएगा, डन कर दीजिएगा। यहाँ पर फ्रेम रेट में आइएगा, सिक्सटी एफ पी एस होगा तो थर्टी करिएगा। अगर ये सब करने के बाद भी आपको प्रॉब्लम आती है तो यहाँ पर स्टैंडर्ड से लो कर लीजिएगा और यहाँ पर थर्टी है तो ट्वेंटी कर लीजिएगा। आप ऐसे ही चेंज करके चेक कर सकते हैं। ये काम आप ज़रूर से करिएगा, आप देखेंगे आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी ये काम करने से। आपको ये काम ज़रूर से कर लेना होगा गाइज। तो उसके बाद अब आपको क्या करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। ये काम करने के बाद अगर आपको प्रॉब्लम आती है तो आपको जो है यहाँ पर सेटिंग में आना होगा। सेटिंग में आने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है और ऐप्स पर आ जाना है। अब यहाँ पर मैनेज ऐप्स पर आना है। अब यहाँ पर आपको आपकी जो गेम है उसको सर्च कर लेना है। यहाँ पर गेम आ चुकी है, इसको ओपन करिएगा। ओपन करने के बाद यहाँ पर स्टोरेज पर आइएगा। यहाँ पर आप नीचे क्लियर डेटा देख सकते हैं, क्लियर डेटा पर आइएगा और इसका क्लियर कैच कर दीजिएगा। आपको यहाँ पर इसका क्लियर कैच करना है, आपको इसका क्लियर डेटा नहीं करना है। क्लियर कैच करने के बाद बैक आ जाइएगा। अब आप जब भी एक काम करिएगा, जब भी आप गेम खेलें तो आपका जो भी सामने वाला ओपोनेंट हो तो उसका जो नेटवर्क होगा जिसका बढ़िया होगा वो उसी के साथ आप जो है गेम प्ले करिएगा, गेम खेलिएगा, तो आपको ये प्रॉब्लम फेस करनी नहीं पड़ेगी। इन बातों का आपको जरूर से ध्यान रखना होगा। अगर आपको फिर भी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, मैं आपके लिए कोई सोल्यूशन लेकर आऊँगा। सो गाइस बस आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till bye, take care, love you all.